आज हम बनाने वाले हैं आलू और सूजी का बहुत ही मज़ेदार सा नाश्ता। हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. इस नाश्ते को आप देखते ही बनाएँगे, इतना क्रिस्पी होता है ऊपर से और अंदर से बिल्कुल भी खुश्क होता है, बहुत ही सॉफ्ट होता है। बनाना बहुत ही ईजी है। तो चलिए बनाते हैं। इसके लिए यहाँ पे हमने लिया एक कटोरी सूजी। आप मोटी वाली बारीक कोई भी सूजी ले सकते हैं, अगर मोटी वाली हो तो आप मिक्सी जार में उसे पीस सकते हैं। तो यहाँ पे बारीक वाली हमने एक सूजी ली है और चलिए बनाते हैं इस सूजी से ये नाश्ता। यहाँ पे गैस पे हमने चढ़ा दिया कढ़ाई, इसमें हम डालते हैं पानी और साथ में डालेंगे अजवाइन और कस्तूरी मेथी को हाथ से क्रश करके डाल देते हैं। साथ में डालते हैं थोड़ा सा नमक, क्योंकि नमक अभी हमें आगे भी डालना है और पानी को थोड़ा सा बॉयल हो जाने देते हैं। तो यहाँ पे देखिए चार मिनट में पानी जब बॉयल हो जाएगा तो एक कटोरी जो हमने सूजी ली है उसको डालते जाएँगे और स्पैचुला या करछी किसी भी चीज़ से इसको हिलाते जाएँगे ताकि सूजी में गुठलियाँ ना पड़े और सूजी बिल्कुल खिला खिला बने। तो यहाँ पे देखिए सूजी डालने के बाद इसमें थोड़ा सा हमने ऑयल भी डाल दिया था, रिफाइंड ऑयल, और इसको हम चलाते रहेंगे, इसको डो के फॉर्म में लाएँगे। तो यहाँ पे जो सूजी है पानी को सर्व कर लिया है और इसको फिर भी हम चलाएँगे, थोड़ा इसको हार्ड कर देंगे चलाते चलाते, इसमें बिल्कुल भी मॉइस्चर ना रहे, इतना ही हमें चलाना है गैस की हाई फ्लेम पे ही। तो यहाँ पे देखिए सूजी है बहुत अच्छी तरह से पक गई है। तो गैस की फ्लेम को हम यहाँ पे बंद कर देते हैं और हम लेते हैं बॉयल आलू। तो यहाँ पे देखिए आलू को हमने पहले ही बॉयल करके रख लिया तो बिल्कुल ठंडा हो गया है और इसको हम छील लेते हैं। फ्रिज में रखा हुआ था तो इसका कलर थोड़ा डार्क हो गया है, बहुत ही ज़्यादा ठंडा हो गया है। तो यहाँ पे आलू को हम छील लेते हैं एक एक करके, जितना भी आलू है इसको छील करके इसी आलू और सूजी से बहुत ही मज़ेदार से स्नैक्स बनाएंगे, जो कि अगर घर आए मेहमान को आप खिलाएंगे ना तो बहुत ही ज़्यादा उनको पसंद आएगा और बिना तारीफ़ किए रह ही नहीं पाएंगे, इतना टेस्टी लगता है। तो यहाँ पे देखिए हम लेते हैं ग्रेटर और ग्रेटर से जितना भी आलू है इसको हम ग्रेट कर लेते हैं। आप चाहे तो इसको हाथ से मैश कर सकते हैं या मैसर से भी इसको मैश कर सकते हैं। तो यहाँ पे ग्रेटर से करते हैं, आलू में बिल्कुल भी गुठलियाँ ना रहे क्योंकि जो सूजी है वो भी अच्छी तरह से डो के फॉर्म में आ गई है। तो यहाँ पे आलू को हमने प्लेट में ग्रेट करके रख लिया है। फिर एक लेते हैं बड़ी सी थाली और यहाँ पे जो सूजी को हमने बना करके रखा है उसको डालते हैं। देखिए सूजी कितना थिक है। और फिर जो आलू है उसको भी हम डाल देते हैं इसी में और साथ में डालते हैं चिली फ्लेक्स, एक चम्मच भर के चिली फ्लेक्स हमने डाल दिया है। और इसमें हम डालते हैं काली मिर्च का पाउडर और यहाँ पे हम जीरा डाल देते हैं और साथ में डालते हैं थोड़ा नमक। नमक को हमने पहले भी डाला है पानी में सूजी वाले में। और साथ में यहाँ पे डालते हैं गरम मसाला और यहाँ पे हम डाल देते हैं आमचूर पाउडर या चाट मसाला, जो भी आपके पास हो आप डाल सकते हैं। फिर इसको हम हाथ से मिक्स करते हुए अच्छी तरह से इसे आटा गूँथते हैं, उसी तरह से इसको गूँथ लेना है, डो के फॉर्म में लाना है अच्छी तरह से। आलू और जो सूजी है खूब अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। तो यहाँ पे देखिए चार से पाँच मिनट में अच्छी तरह से इसको मसल करके गूँथने में बिल्कुल आटे की फॉर्म में आ गया है। अब इसकी हम स्लेरी बना लेते हैं। तो यहाँ पे एक कटोरी हम लेते हैं, उसमें डालते हैं गेहूं का आटा। आप चाहें तो मैदा, कॉर्नफ्लोर किसी भी चीज़ से बना सकते हैं। तो यहाँ पे हमने गेहूं का आटा लिया, उसमें डालते हैं चिली फ्लेक्स और थोड़ा सा नमक और फिर इसमें पानी डाल करके इसका घोल बना लेते हैं। पतला सा, बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी ना रहे तो पतला कर लेते हैं और इसमें बिल्कुल भी गुठलियाँ ना रहें। तो यहाँ पे देखिए घोल जो है तैयार हो गया है। और फिर हम लेते हैं ब्रेड। यहाँ पे चार हमने ब्रेड ली है, इसको तोड़ लेते हैं, छोटे छोटे टुकड़े में पहले काट लेते हैं। और यहाँ पे ब्रेड तोड़ने के बाद आप चाहें तो एक साइड के किनारे को भी आप निकाल सकते हैं। इसको हम मैसर में डाल करके इसको इसका भूरा तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए जो आटा और सूजी का डो है बिल्कुल तैयार। इसमें हमने थोड़ा सा आटा भी डाल दिया था। आप चाहे तो मैदा, कॉर्नफ्लोर, अरारोट कोई भी चीज़ डाल सकते थे। इसमें हमने थोड़ा सा गेहूँ का आटा, बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा गेहूँ का आटा डाल दिया था। और इसकी हम लोइयाँ काट लेते हैं। तो यहाँ पे लोइयाँ चार पाँच लोई हमने बड़े बड़े साइज़ की काट ली है। फिर हम लेते हैं चकला और इसी पे एक लोई लेकर के इसको बिल्कुल हाथ से फैलाते हुए बड़ा कर लेते हैं, बिल्कुल गोल गोल बड़ा कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए बहुत ही अच्छी तरह से बड़ा हो गया था, तो मोटा लग रहा था, इसमें से हमने आधा तोड़ दिया है और उसको थोड़ा पतला ही बनाते हैं क्योंकि अंदर से बाहर तक सीखा होना चाहिए नाश्ता। तो यहाँ पे हाथ से इसको बढ़ाते जाएँगे हम। अब इसको हम लेते हैं चक्कू और इसको बड़े बड़े पीस में काट लेते हैं। बहुत छोटा बनाना नहीं है, छोटे भी आप बना सकते हैं। तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा था तो हम बड़े बड़े ही बना रहे हैं, बड़े बड़े ज़्यादा अच्छे लगते हैं देखने में, खाने में। और इसको थोड़ा सा हाथ से हम प्रेस कर देते हैं, इसको गोल कर देते हैं हाथ से और थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं। इसी तरह से जितना नाश्ता है सूजी आलू को ना, पहले उसको हमें बना करके प्लेट में रखते जाना है। तो यहाँ पे देखिए एक बार में हमने पहले दो तीन लोई का बना लिया है और एक प्लेट में रख लिया। पहले इसको हम फ्राई करते हैं, बाद में बनाते रहेंगे। यहाँ पे गैस पे हमने चढ़ा दिया कढ़ाई, उसमें हम डालते हैं तेल। यहाँ पे सोयाबीन ऑयल हमने डाल दिया है और तेल बहुत ही जल्दी गर्म हो जाएगा। यहाँ पे लेते हैं स्लेरी और इसको एक बार पहले हम घोल लेते हैं क्योंकि नीचे जाकर जो आटा है बैठ जाता है, तो इसको पहले हम एक बार चला लेते हैं चम्मच से। फिर इसी में एक नाश्ता डालते हैं और इसको डिप कर लेते हैं। और डिप करने के बाद यहाँ पे ब्रेड क्रम जो हमने बनाए हैं उसमें इसको डालते जाएँगे, एक करके एक एक करके जितना भी नाश्ता इसको हम इस लेरी में डिप करते जाएँगे और इस नाश्ते में हम डालते जाएँगे ब्रेड क्रम में। और साथ में सभी को डालने के बाद ब्रेड क्रम से इसको कोट कर देते हैं। तो यहाँ पे देखिए इसको कोट कर दें। आपके पास अगर ब्रेड क्रम नहीं हो तो आप इसको सूजी से भी कोट कर सकते हैं। कढ़ाई हमने चेंज कर दी क्योंकि वो कढ़ाई जो है बहुत पतली थी। तो यहाँ पे दूसरी कढ़ाई में हमने तेल डाल दिया, पलट दिया है और इसी में इस नाश्ते को डाल करके उलट पुलट करके कम से कम पाँच से छः मिनट लगते हैं एक बार सेकने में। इसको हम सेक लेते हैं। तो एक बार यहाँ पे देखिए हमने छः सात डाल दिया है और इसको अंदर से बाहर तक सेक लेंगे। इसका कलर जैसे ही चेंज होगा इसको हम बड़ी सी झन्नी में निकाल लेंगे ताकि जितना भी इसका एक्स्ट्रा ऑयल हो निकल जाए। और दूसरी बार कढ़ाई में हम डाल देते हैं इस नाश्ते को। तो यहाँ पे देखिए दूसरी बार भी हमने डाल दिया है। इसी तरह से जितना भी नाश्ता है मज़ेदार सा हम सेक लेते हैं। तो यहाँ पे लीजिए बन करके बहुत ही क्रिस्पी मज़ेदार सा ये नाश्ता रेडी हो गया है। तो आप लोग इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें और हमारी वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक मिलती रहे। तो यहाँ पे देखिए हमने टमाटो सॉस के साथ सर्व कर दिया है। आप चाहें तो इसको हरी चटनी किसी के साथ भी इसको आप सर्व कर सकते हैं या टमाटो सॉस के। तो यहाँ पे हमने टमाटो सॉस के साथ सर्व किया है। यहाँ पे इसको मैं तोड़ के दिखा रही हूँ तो देखिए ऊपर से बिल्कुल भी क्रिस्पी है, अंदर से बिल्कुल भी खुश्क है, बहुत ही ज़्यादा अंदर से भी क्रिस्पी बना है। और यहाँ पे टमाटो सॉस के साथ इसको आप एक बार ज़रूर ट्राई करें और बहुत ही टेस्टी बन करके स्नैक्स तैयार होता है। तो आप लोग इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें।